देखिए, हम बात करने जा रहे हैं ग्रेविटेशनल फील्ड की। जैसा कि न्यूटन साहब ने कहा था कि हर मास ऑब्जेक्ट अपने चारों ओर एक फील्ड क्रिएट करता है और उस फील्ड में ये, ये, ये ताकत होती है कि किसी दूसरे मास पार्टिकल को वो अपनी ओर अट्रैक्ट कर सकती है। जरा समझिएगा, जो जिस प्रकार का फील्ड क्रिएट करता है, तो ध्यान से समझिएगा, जो जिस प्रकार का फील्ड क्रिएट करता है या कर सकता है, अगर उस प्रकार के फील्ड में वो जाता है तो उस पर फोर्स लगता है। साइंस कहती है ना ये, यानी कि एक मास पार्टिकल एक ग्रेविटेशनल फील्ड क्रिएट कर सकता है या करता है, कर क्यों सकता है, करता है, और दूसरा मास पार्टिकल भी ग्रेविटेशनल फील्ड करता है। तो जब दोनों एक दूसरे के फील्ड में आते हैं तो उनमें फोर्स लगता है, वो अट्रैक्शन हो या रिपल्सन हो। एक चार्ज पार्टिकल अपने चारों ओर एक फील्ड क्रिएट करता है, एक अनचार्ज पार्टिकल, वो चार्ज नहीं है लेकिन चार्ज किया जा सकता है, अगर वो उस फील्ड में जाता है तो उस पर फोर्स लगता है क्योंकि चार्ज हो सकता है, वो वो फील्ड क्रिएट कर सकता है। एक लकड़ी नहीं कर सकती क्रिएट, क्योंकि लकड़ी अनचार्ज ही रहेगी हमेशा। एक मैग्नेटिक, एक मैग्नेट अपने चारों ओर एक मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करता है और अगर कोई मैग्नेट उस फील्ड में आता है तो फोर्स लगता है उस पर। या कोई ऐसा मटेरियल जो मैग्नेट तो नहीं है लेकिन अच्छी सिचुएशन आने पे वो मैग्नेट की तरह बिहेव कर सकता है, जैसे कोई आयरन का पीस, वो वहाँ जाएगा तो फोर्स एक्सपीरियंस होगा। ठीक है, अब जरा एक बढ़िया सा एग्जाम्पल समझिएगा। आपने दो कुत्तों को लड़ते हुए देखा होगा, क्योंकि कुत्ता दोनों एक जैसा फील्ड क्रिएट करते हैं, दोनों एक जैसा फील्ड क्रिएट करने की वजह से एक दूसरे में फोर्स लगाते हैं, वो अट्रैक्शन हो चाहे रिपल्सन हो। तो आपने दो कुत्तों को लड़ते हुए देखा, आपने दो सांडों को लड़ते हुए देखा होगा, ठीक है, दो सुअरों को लड़ते हुए देखा होगा, लेकिन एक चीज, एक चीज नहीं, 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 एक मिनट, आपने देखा कि इंसान को कुत्ता भी दौड़ा लेता है। साइंस क्या कहती है? जब साइंस को जोड़िए, हम वैसे फील्ड क्रिएट कर सकते हैं जैसा वो क्रिएट करता है। हमको सांड भी दौड़ा लेता है, हमको सुअर भी दौड़ा लेता है। साइंस क्या कहती है कि हम जैसा फील्ड क्रिएट करते हैं वैसा फील्ड वाला हम पर फोर्स लगाता है। तो हम पर तो सब फोर्स लगाते हैं, सांड भी लगाता है, कुत्ता भी लगाता है, सुअर भी लगाता है। ये क्या सिद्ध करता है समझ गए क्या सिद्ध करता है? इसलिए इसमें कहने की जरूरत नहीं, साइंस खुद कहती है। इसलिए आपस में कहेंगे कुत्ते कहीं के, सुअर कहीं के, ऐसे लड़ाई भी करते हैं, ऐसे ऐसे वर्ड यूज़ करते हैं, ऐसे नहीं यूज़ करते लोग, पुराने लोग ऐसे कहते थे, अभी भी कहते हैं, क्यों जानते हैं कि साइंस खुद सिद्ध कर रही है कि हमें वो नेचर पाया जाता है। खैर छोड़िए, हाँ बात करने जा रहे हैं हम ग्रेविटेशनल फील्ड की। हमने कहा हर बॉडी के चारों ओर, हर मास पार्टिकल के चारों ओर एक फील्ड होता है। उस फील्ड के अंदर अगर कोई दूसरा मास पार्टिकल आता है तो उस पर फोर्स लगता है, उसको हम कहते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड। ठीक है, अब उसकी स्ट्रेंथ क्या होगी, उसकी ताकत क्या होगी? तो अगला आता है कि gravitational field strength, gravitational field and its its strength, इसकी स्ट्रेंथ कैसे नापेंगे? तो जैसे हमने बताया था कि सपोज करिएगा कि हम दस मंजिल पे चढ़ गए, ठीक है, हमारा अपना मास है और उस दस मंजिल से हमको नीचे उतरना है, तो दो तरीके हमारे पास है, तीन तरीके हमारे पास हैं। एक तो जीने से उतर के आ जाएं, दूसरा तरीका है लिफ्ट से उतर के आ जाएं। तो लिफ्ट से भी उतरो, जीने से भी उतरो, इस वजह छलांग लगा जाओ वहाँ से। तो छलांग लगाओगे तो नीचे की जो अर्थ है वो हमको अपनी ओर खींच लेती, प्यार से आ जाओ बेटा, हम लाए नहीं गए, अर्थ ने हमको बुलाया है, हम तो बुलाए गए हैं, माता धरती माता ने हमको बुलाया है, तो हम आ गए। लेकिन क्वेश्चन ये उठता है कि हमारे अंदर भी मास है, तो जैसे अर्थ हमको अपनी ओर खींचती है, हम भी तो अर्थ को अपनी ओर खींचते हैं, तो हम काहे नीचे जाते हैं, अर्थ ही ना ऊपर आ जाए। तो अब क्यों ऐसा होता है कि इसका मतलब होता है कि अर्थ का जो gravitational field strength है वो ज़्यादा है। ठीक है, तो अगर मैं मान लूं कि suppose M E is the mass of earth, ठीक है, और M is the mass of any person जो दस मंजिल से कूद रहा है, और he is R metre away from the earth surface, ठीक है, तो उस पर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगेगा वो कितना लगेगा, G M E M upon R square. अब आपको निकालना है gravitational field strength of earth, हमको निकालना है gravitational field strength of earth. जरा ध्यान से समझिएगा, is equal to F upon gravitational field strength of earth. Earth की स्ट्रेंथ को महसूस कौन कर रहा है, तो हम अपने मास से डिवाइड करेंगे ना। Force acting on a body per unit mass, that is the field strength, उसी को हम field strength कहते हैं। तो जब स्मॉल एम से इसको डिवाइड करेंगे तो आएगा G M E upon R square. ये field strength of earth है, हम चाहें तो इसको आई ई लिख सकते हैं अपनी इंडिकेशन के लिए, इंटेंसिटी ऑफ the earth. ठीक है, अच्छा अगर मैं निकालूं कि field strength ऑफ मैन जो कि हम हैं, हमने I am मान लिया, तो कौन एक्सपीरियंस कर रहा है? अर्थ कर रही है। तो हम फोर्स को अर्थ के मास से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा G M upon R square. अब अगर दोनों को हम देखें तो यहाँ पर जो अर्थ का जो स्ट्रेंथ है, इंटेंसिटी है, वो अर्थ के मास पर डिपेंड कर रही है और हमारी हमारे मास पर डिपेंड कर रही है। अब आप जानते हैं हम अर्थ से कितने हल्के हैं, तो यही मजबूरी है कि अर्थ जो है हमको घसीट लेती है। अगर मेरे अंदर भी मैं भगवान राम का बहुत बड़ा सेवक होता और मैं जैसे फांता जय श्री राम करता और मैं अपनी बॉडी को अर्थ से दो गुना कर देता तो अर्थ हमको खींच सकती थी। नहीं भैया, उसको ऊपर आना पड़ता, वो ऐसे आती आके ऐसे आके लड़ जाती है आकर के, चोट उसको लगती है, लेकिन अब ऐसा है नहीं। तो इसको कहते हैं gravitational field strength. समझ में आ गया? तो आप देखिए जिसकी स्ट्रेंथ निकालनी होती है तो जो एक्सपीरियंस कर रहा होता है फोर्स उसके मास से डिवाइड करेंगे। भाई आपकी ताकत अगर निकालनी है तो जो एक्सपीरियंस करेगा वो तो बताएगा ना कि सामने वाला कितना ताकतवर है। अब लिखिए gravitational potential, gravitational potential ये नोट कर लिया आपने, डेफिनेशन लिख लेंगे। अगर डेफिनेशन लिखना चाहें तो क्या लिखेंगे, लिखिएगा नीचे, नीचे लिखिएगा, हाँ, द फोर्स एक्सपीरियंस्ड, बोले the force experienced by a unit mass, a unit mass placed at a point in a gravitational field, the force experienced by a unit mass placed at a point in a gravitational field is called gravitational field strength or intensity of gravitational field, intensity of gravitational field. इसके दो नाम हैं, इंटेंसिटी ऑफ ग्रेविटेशनल फील्ड। अब लिखिए gravitational potential, gravitational potential. देखो अगर किसी बॉडी को इनफाइनाइट से अर्थ सरफेस में लाया जाए, अर्थ की हम बात नहीं करेंगे, हम बात कहते हैं ग्रेविटेशनल फील्ड में, वो ग्रेविटेशनल फील्ड कोई भी क्रिएट कर रहा हो, फिलहाल अर्थ को हम मान के चल रहे हैं। अगर किसी बॉडी को इन्फिनिटी से अर्थ के ग्रेविटेशनल फील्ड में लाया जाए तो उसको वर्क करना पड़ेगा।
वर्क करना पड़ेगा या वर्क ऑब्टेन हो जाएगा, दोनों बातें हैं। अगर आप कहीं पर जा रहे हैं और आप पे अट्रैक्शन फोर्स लग रहा है तो तब भी आपको एनर्जी मिल रही है, तब भी आप वर्क कर रहे हैं, लेकिन वो वर्क आपको ऑब्टेन हो रहा है, ठीक है। जैसे हमें ऊपर से नीचे हम गिर रहे हैं तो अर्थ हमको अट्रैक्ट कर रही है, तो we are experience, I am experiencing the attraction force, तो वहाँ पर वर्क हम कर रहे हैं, वर्क तो करना पड़ रहा है, यह वर्क हमको मिल रहा है अलग की बात है, ठीक है। तो वर्क पर यूनिट मास जो होता है, यूनिट मास पे किया गया वर्क या ऑब्टेन हुआ वर्क कहलाता है Gravitational potential, ठीक है। तो लिखिएगा इसमें the gravitational potential, the gravitational potential is the work done, is the work done in bringing a unit mass, in bringing a unit mass, bringing a unit mass from infinity, from infinity to a point in a gravitational field, from infinity to a point in a gravitational field. मैंने अर्थ की बात नहीं की है, वो ग्रेविटेशनल फील्ड कोई भी क्रिएट कर रहा हो सकता है, अर्थ भी हो सकती है, कोई दूसरा मास भी हो सकता है। From infinity to the gravitational field and given by V is equal to W by M. By M का मतलब होता है कि जो बॉडी आ रही है उसका मास है जो वर्क कर रहा है, और यूनिट क्या होगी, जूल पर केजी। तो अगर हमसे कहें Gravitational potential की यूनिट बताओ तो निकाल सकते हैं, डायमेंशन बोले तो डायमेंशन निकाल सकते हैं, ठीक है। ये ग्रेविटेशनल फील्ड किसने क्रिएट किया पता नहीं, कोई भी मास पार्टिकल हो सकता है, ठीक है। अब लिखिए gravitational potential due to a point mass, gravitational potential due to a point mass, इसको रब कर रहे हैं हम, gravitational potential due to a point mass, due to a point mass. अब जरा पहले इसका, इस हेडिंग का मतलब समझिएगा, देखो ध्यान से। हमने अभी कहा Gravitational potential क्या होता है, किसी यूनिट मास की बॉडी को इनफाइनाइट से ग्रेविटेशनल फील्ड में लाने में जो वर्क ऑब्टेन होता है करना पड़ता है, ठीक है। किस में लाने में, ग्रेविटेशनल फील्ड में। तो ग्रेविटेशनल फील्ड कौन क्रिएट कर रहा है, ये वही पॉइंट मास है जो पर्दे के पीछे से ग्रेविटेशनल फील्ड क्रिएट कर रहा था, ठीक है। अरे मतलब कहीं था, हमको नहीं मालूम था, अब उसको हम बाहर निकाल के ले आए, ठीक है। तो हमने कहा suppose a point mass of capital M is placed at the point O, ठीक है। और it is creating a भौकाल अराउंड इट। एक भौकाल होता है ना, क्या कहते हैं उसको, पाम पंच शो। जैसे कहीं कुत्ता बंधा होता तो अपना एक मोहल्ले में भौकाल उसका होता है। जैसे गली से निकलेंगे, अरे बोले <laughs> आया काट न खाए, तो उस, उसे कहते हैं कुर-, कुत्ता फील्ड, उसे कहते हैं कुत्ता फील्ड, ठीक है। हाँ, जैसे हमारे एक परिचित है, उनके यहाँ एक देसी वाला पड़ा हुआ है, वो रोज घर से बाहर निकलता, बर-, बगल में एक जर्मन शेफर्ड है, उसके ऊपर भौंक के आता है, माँ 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 खूब बसे भौंकता है। उसको लगता है कि मैंने इसको डरवा दिया। क्यों? क्योंकि जर्मन शेफर्ड बंधा होता है अंदर। एक बार भाई साहब निकल के गए और वो खुला हुआ था। अब ये तो पहुँचे अपना पूरा फील्ड लेकर के, अभी मैं डरवा के आ रहा हूँ, और वो निकल आया बाहर, अब इनकी ऐसी की तैसी कर दी, ये कोको को करते हुए लौट आए। अब आज की डेट में क्या करते हैं ये, अभी अब गेट के पास खड़े होते हो ऐसे झांकते हैं कि खुला है कि नहीं खुला, और यहीं से अपना फील्ड क्रिएट कर लेते हैं, समझ लो डरवा दिया, बाहर नहीं निकलते हैं अभी। तो ये जो फील्ड क्रिएट कर रहा है वो कौन है? वो पॉइंट मास है, ठीक है। तो ये पॉइंट मास एक फील्ड क्रिएट कर रहा है, इसके आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है पी, जहां पर हमको Gravitational potential निकालना है। तो समझने की कोशिश करिएगा। तो यानी कि आपको एक पॉइंट मास, सॉरी एक यूनिट मास वहां से लेके आना पड़ेगा। तो देखिए दो तरीके से इसको प्रूव कर सकते हैं। आप उस यूनिट मास को वन मान लीजिए पहले से ही, या उसको आप एम मान लीजिए, स्मॉल एम, और बाद में एम से डिवाइड कर दीजिए, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। दोनों तरीके से हैं। किसी बुक में पहले से उस पॉइंट जो यूनिट मास लेके आ रहा है उसको वन माना गया है। अब जरा समझिएगा, यानी कि यहां पर कहीं इन्फिनिटी है और यहां से एक यूनिट मास को लेके हमें आना है। इन्फिनिटी मुझको मालूम नहीं है। देखिए तो मैंने कहा कि सपोज करिएगा ये पॉइंट ए है और यहां से एक्स डिस्टेंस पर यहां पर एक यूनिट मास स्मॉल एम रखा हुआ है, ठीक है। तो इस पर एक फोर्स एक्ट कर रहा है, अट्रैक्शन फोर्स लगता है इस पर। तो इस पर जो फोर्स एक्ट करेगा उसका फॉर्मूला क्या होगा? F is equal to G capital M into small M upon X square, ठीक है। अब हम, हाँ, इसका और भी आगे जा, इन्फिनिटी तक जा रहा है, कहीं तक भी जा रहा है। हमने मान लिया कि आप यहां तक नहीं, कहीं पर भी हो सकता है ये। हमें ग्रेविटेशन, ग्रेविटेशनल फील्ड कहीं तक भी हम जा सकते हैं। हम दस मंजिल से नौ मंजिल तक आ सकते हैं, हम इन्फिनिटी से ज़मीन तक आ सकते हैं, हम जीने पे खड़े हो सकते हैं, कहीं पर भी एक पॉइंट पे हम आए रहे हैं, ठीक है। हम फिलहाल इसके ग्रेविटेशनल फील्ड की बात कर रहे हैं, ये अर्थ भी हो सकती है, ठीक है। अब देखिए हमने क्या किया, ये जो एम मास की बॉडी थी ना, इसको हमने ए से बी हल्का सा डिस्प्लेस किया डीएक्स, तो हमको ए से बी तक डिस्प्लेस करने में इस एक स्मॉल वर्क करना पड़ा। तो small work done, small work done from A to B, तो इसको हमने माना डी डब्ल्यू, तो force into D X, force बोले तो G capital M small M upon x square D x, ये स्मॉल वर्क करना पड़ा। लेकिन हमको बॉडी को कहां से कहां तक लेके आना है, इन्फिनिटी, इन्फिनिटी से पी तक लाना है। तो जब निकालेंगे total work done, total work done in bringing the particle from infinity to P, तो टोटल वर्क डन निकालेंगे तो क्या करेंगे, इसको हम W करके इसको इंटीग्रेट कर देंगे। कहां से कहां तक, शुरुआत में हम कहां थे, इनफाइनाइट पे, इन्फिनिटी टू आर, क्योंकि आर डिस्टेंस पे हम लेके आ रहे हैं। अब बस काम खत्म हो गया। इन्फिनिटी टू आर, इसकी वैल्यू क्या है, G capital M small M upon x square d x. इसको रब करेंगे हम इधर का पार्ट। अब देखो चूंकि फोर्स जिधर लग रहा था उधर ही हम आ रहे थे, इसलिए हमने माइनस नहीं लगाया। फोर्स जो लग रहा था वो इधर लग रहा था ना, तो इधर ही, इधर ही तो हम आ रहे हैं। तो जब इसको हमने इंटीग्रेट किया, W निकल रहा है, G capital M small M हमने बाहर कर दिया, और ये एक्स पावर माइनस टू है ना, इसका इंटीग्रल आता है आपको, तो आएगा x power minus two plus one upon minus two plus one, मालूम है ना। और लिमिट को हम क्या करते हैं, बाहर लिख देते हैं इन्फिनिटी टू आर। तो देखो ये माइनस वन आएगा, इस माइनस को बाहर कर दो तो minus G capital M small M, ये वन अपान एक्स आएगा, इन्फिनिटी टू आर। लिमिट रखने का तरीका क्या होता है, पहले एक्स को रखेंगे अपर लिमिट और माइनस करके लोअर लिमिट, तो W is equal to हो गया minus G capital M small M upon R. पहले इस फार्मूले को देखिए हम कहना क्या चाहते हैं। ये इधर नोट कर लिया आपने। एक्चुअली में ये किसी पार्टिकल को इन्फिनिटी से ग्रेविटेशनल फील्ड में लाने में किया गया वर्क है।
ये वर्क उसकी एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होता है, इसी को कहते हैं Gravitational Potential Energy. तो जब आपसे कहा जाए कि व्हाट इज, इसीलिए हमने स्मॉल एम को वन नहीं माना था, जो हम पार्टिकल लेके आ रहे थे वो यूनिट मास का तो था, लेकिन हमने फिलहाल उसको स्मॉल एम मास का माना था। तो this is gravitational potential energy, ठीक है। तो जब हम Gravitational Potential की बात करेंगे, चूंकि हमारी हेडिंग है Gravitational Potential, Gravitational Potential, तो वो क्या होता है, डब्ल्यू अपान एम, तो एम से डिवाइड कर दो तो minus G capital M upon R, ये Gravitational Potential होता है, ठीक है। नोट करिए इसको। माइनस साइन क्या इंडिकेट करता है कि there is a force of attraction, बस माइनस से और कोई मतलब नहीं है, ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। तो आप कहेंगे because there is a force of attraction, इसलिए हमको जो Gravitational Potential हमेशा नेगेटिव होता है, ठीक है। जैसे शुरुआत में हमने जो फार्मूला लिखवाया है वहाँ नेगेटिव नहीं लिखाया है, क्योंकि फार्मूला डब्ल्यू बाई एम होता है, चूंकि वर्क ऑब्टेन हो रहा है इसलिए वहाँ डब्ल्यू को हम नेगेटिव करेंगे, जब डब्ल्यू ऑब्टेन हो जाएगा तब नेगेटिव हम करेंगे, ठीक है। अच्छा, अगर यही मान लिया, एक नोट लिखिए in the case of earth, एक नोट लिखिए, नहीं नोट नहीं लिखिए, हेडिंग डालिए Gravitational Potential ऑन अर्थ। अब मैं अर्थ की बात कर रहा हूं, Gravitational Potential ऑन अर्थ। देखिए तो जो आपका ये मास पार्टिकल था ना, ये क्या बन जाएगा, अर्थ बन जाएगा, और ये क्या बन जाएगा, रेडियस बन जाएगा। तो ऐसी अर्थ अच्छी नहीं लग रही हमको, लग रहा है कि हम अर्थ से ऐसे जा रहे हैं, तो हम थोड़ा सा अच्छा दिखने के लिए हम थोड़ा सा इसमें चेंज करेंगे बस। जब W तक निकालोगे वर्क तक, तो बन जाएगा gravitation potential energy due to earth, gravitational potential on earth, on earth. देखो हमने कहा ये अर्थ है, अब अच्छी लग रही है, और ये इसका सेंटर है, ये टोटल इसका मास है, और ये इसकी रेडियस है, ठीक है, और ये है इनफाइनाइट, और इनफाइनाइट से पी पॉइंट तक किसी बॉडी को लाया गया। तो जैसा कि हम प्रूफ पीछे कर चुके हैं, बिल्कुल डिटो वही प्रूफ करेंगे कि उस पार्टिकल को पहले कहां से कहां तक लेके आएंगे, ए तक लेके आएंगे। कितनी डिस्टेंस, एक्स डिस्टेंस, लैंग्वेज नहीं लिखवा रहा हूं। तो फोर्स कितना लगेगा उस पर, G M E M upon X square. फिर हम बता दें, मैं यहां यूनिट मास नहीं मान रहा हूं, मैं स्मॉल एम मास मान रहा हूं, ठीक है।
अब हम इसको थोड़ा नीचे डिस्प्लेस करेंगे ए से बी तक और डी एक्स डिस्प्लेस करेंगे, तो स्मॉल वर्क कितना होगा, D W is equal to F into D X, यानी कि G M E M upon X square D X. और चूंकि बॉडी को इन्फिनिटी से पी तक लाना है तो टोटल वर्क डन जो हो जाएगा उसको इंटीग्रेट करेंगे इन्फिनिटी टू आर ई और G M E M upon X square D X. और अभी आप इसके पहले प्रूफ कर चुके हैं, डायरेक्ट लिख रहा हूं मैं, तो आएगा minus G M E M upon R E. ये है वर्क डन। और किसी एम मास की पार्टिकल को, एम मास के पार्टिकल को इन्फिनिटी से ग्रेविटेशनल फील्ड में लाने में जो वर्क ऑब्टेन होता है, निगेटिव हो रहा है, अट्रैक्शन है, ऑब्टेन होता है, उसी को कहते हैं Gravitational Potential Energy. इस डेरिवेशन को हम नहीं कराएंगे, ध्यान रखिएगा, <coughs> करा देंगे अलग की बात है, लेकिन मान लो नहीं कराएंगे। तो जब हम निकालेंगे Gravitational Potential, जब निकालेंगे हम Gravitational Potential तो वी लिखेंगे, तो इस वर्क को किससे डिवाइड करेंगे, जो यूनिट मास की बॉडी ऊपर से लाई जा रही थी उसके मास से डिवाइड कर देंगे, तो आएगा minus G M E upon R E. ये Gravitational Potential का फार्मूला है ऑन द अर्थ। अच्छा, ये रब कर लें। अब इसमें एक स्पेशल केस है कि भाई उस बॉडी को इन्फिनिटी से आप लेकर के आए, आप अर्थ पे नहीं लेकर के आए, अर्थ सरफेस से एच हाइट तक लेके आए। तो एक स्पेशल केस है ऑन द हाइट एच, जो वी होगा वो होगा minus G M E upon R E plus H, ये भी आ जाएगा एक फार्मूला। और हमने स्मॉल जी और कैपिटल जी में एक रिलेशन पढ़ा है, तो आप लिखेंगे as G M E is equal to G R E square, so V का फार्मूला एक और आएगा G R E square upon R E plus H. तो ये बहुत सारे फार्मूले हैं। अब जो डेरिवेशन जहां तक आएगा वहां तक की आप बात करेंगे। अच्छा, इसके बाद ये आता है Gravitational Potential Energy. Gravitational Potential Energy, heading डालिए Gravitational Potential Energy. देखिए Gravitational Potential, पहले हेडिंग डाल दें Gravitational Potential Energy.
देखिए Gravitational potential में आपने क्या कहा, किसी यूनिट मास की बॉडी को इन्फिनिटी नहीं, वो मैं लिखवा नहीं रहा हूँ, इन्फिनिटी से ग्रेविटेशनल फील्ड में लाने में जो वर्क ऑब्टेन होता है, अब यूनिट मास हटा दीजिए, किसी भी बॉडी को इन्फिनिटी से ग्रेविटेशनल फील्ड में लाने में जो वर्क ऑब्टेन होता है वो वर्क उसकी Gravitational potential energy होती है। तो इसकी डेफिनेशन लिखना चाहिए, लिखिए the work obtain, the work obtained in bringing, the work obtained in bringing a body, unit mass नहीं बोला हमने, देखिए यूनिट मास नहीं बोला है, a body from infinity, from infinity to a point, to a point in a gravitational field, to a point in a gravitational field is called gravitational potential energy of the body. To a point in a gravitational field is called gravitational potential energy of the body at that point. अब चूंकि वर्क ऑब्टेन होता है, as work is always obtain, तो this energy will always be negative, ठीक है। अब देखिए आपने कहा ग्रेविटेशनल फील्ड, तो ग्रेविटेशनल फील्ड कोई भी क्रिएट कर सकता है, कोई पॉइंट मास कर सकता है, अर्थ कर सकती है। तो मैं इसका प्रूफ नहीं करा रहा हूँ, पीछे प्रूफ मैं करा चुका हूँ, ठीक है। तो जब हम निकालेंगे energy U is equal to, तो एक फॉर्मूला आपने पीछे प्रूफ किया G capital M small M upon R, ये भी हो सकता है। या जब मैं अर्थ के बारे में बात करूंगा तो आएगा minus G M E M upon R E, ये अर्थ के, अर्थ के बारे में हो गया, ठीक है। समझ आ रही बात नहीं आ रही है? अच्छा, यूनिट मास जब ले लेते हैं आप यूनिट मास के लिए तो पोटेंशियल हो जाता है, और जब आप पूरी एनर्जी लेते हैं तो वो पूरा वर्क लेते हैं तो वो एनर्जी हो जाती है, ठीक है। अच्छा, अगर ऑन द हाइट एच लेंगे आप, बिल्कुल पीछे वाले प्रूफ हैं इसलिए हम प्रूफ नहीं कराने, ऑन द हाइट एच लेंगे, इसीलिए जानबूझ करके हमने यूनिट मास नहीं माना था, मुझे मालूम था ये डेरिवेशन काम में आएगा। तो U is equal to minus G M E M upon R E plus H हो जाएगा, ये भी फॉर्मूला हो सकता है, ठीक है। अच्छा, चूंकि as G M E is equal to G R E square होता है, सो एक और फार्मूला हो सकता है कि minus G R E square into M upon R E plus H का होल स्क्वायर हो सकता है। तो ये सॉरी होल स्क्वायर नहीं है, आर ई प्लस एच हो सकता है। तो ये फार्मूले हैं, इन्हें आप देख लीजिएगा।